आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो स्टूडेंट, इस क्वेश्चन में बोला गया है कि एक पार्टिकल है जिसको अपने यहाँ पे प्रोजेक्ट करते हैं और उसकी जो velocity है मेरे पास यहाँ पे स्मॉल you के इक्वल गिवन है और इसका जो प्रोजेक्शन का एंगल है हॉरिजॉन्टल से वो alpha है। और यहाँ मेरे पास जो पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन है उसको यहाँ पे पॉइंट P बोला है यहाँ पे। अब बोला गया कि जो प्लेन है यहाँ पे सेम प्लेन पे जो पार्टिकल है वो वापस स्ट्राइक करता है और जो मेरे पास पॉइंट है उस प्लेन में जहाँ पे स्ट्राइक करता है वो पॉइंट पास यहाँ पे कैपिटल Q है। तो अपने बोला कि जो एवरेज velocity होगी मेरे पास यहाँ पे पार्टिकल की ड्यूरिंग दिस जर्नी मेरे पास है P to Q, वो क्या होगी मेरे पास यहाँ पे पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन को अपने यहाँ पे सोल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो लेट सपोज कि मेरे पास यहाँ पे ये कोई मेरे पास यहाँ पे प्लेन है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ से मैंने क्या किया है, कोई पॉइंट P है, इस पॉइंट P से अपन ने क्या किया है, कुछ angle alpha पे पार्टिकल उसको प्रोजेक्ट किया है, उसकी velocity मेरे पास यहाँ पे u गिवन है। तो पार्टिकल क्या करेगा यहाँ पे PROJECTILE MOTION करेगा और किसी पॉइंट यहाँ पे Q है इस पे आके अर्थ से वापस मेरे पास जो सरफेस से टकराएगा। तो इस मेरे पास जो पूरी ये जो जर्नी है उसके दौरान इसका जो एवरेज स्पीड है, एवरेज इसकी जो velocity मेरे पास यहाँ पे वो पूछी है अपने को यहाँ पे। तो इसकी एवरेज velocity कैसे निकाल सकता हूँ यहाँ पे, तो सबसे पहले यहाँ पे जो एवरेज मेरे पास जो velocity होती है उसका फॉर्मूला क्या होता है, एवरेज velocity होती है मेरे पास यहाँ पे, वो होता है मेरे यहाँ पे net displacement divided by time taken, ठीक है। कि पार्टिकल है उसका कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ है और उस डिस्प्लेसमेंट में जो टाइम टेकन है वो कितना हुआ है। तो P to Q जब पार्टिकल जाएगा तो उसका डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, ये वाला जो P से Q की जो डायरेक्ट डिस्टेंस है मेरे पास यहाँ पे, इसका डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा मेरे पास यहाँ पे, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, इसकी जो रेंज इसके इक्वल हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा उसका रेंज के इक्वल हो जाएगा। इसके अलावा उसको टाइम कितना लगेगा, टाइम इसका कितना हो जाएगा, जो टाइम ऑफ फ्लाइट लगा है पूरा यहाँ से यहाँ तक आने में जो लगा है यहाँ पे, तो हो जाएगा यहाँ पे कैपिटल टी के इक्वल। तो आर क्या होती है मेरे पास यहाँ पे, आर होती होती है रेंज होती है, और जो कैपिटल टी मेरे पास है टाइम ऑफ फ्लाइट, मतलब कितना टाइम जिसमें मेरे पास जो पार्टिकल है मेरे पास वो किसमें रहा है, एयर में रहा है, हवा में रहा है, ठीक है, टकराने से पहले। तो मेरे पास क्या हो जाएगा, इसकी एवरेज velocity आ जाएगी। तो यहाँ पे अपन एवरेज velocity कैलकुलेट कर लेते हैं। तो इसका सबसे पहले अपन रेंज और जो टाइम पीरियड जो पास टाइम ऑफ फ्लाइट हो कैलकुलेट कर लेते हैं। तो जो पार्टिकल है उसकी जो मेरे पास यहाँ पे इनिशियल जो velocity है उसको कंपोनेंट में डिवाइड कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं यहाँ पे ये जो एक्सिस है उसको पॉजिटिव एक्स एक्सिस बोल रहा हूँ, ये वाला जो ऊपर वाला एक्सिस को पॉजिटिव वाई एक्सिस बोल रहा हूँ यहाँ पे कन्वेंशन के लिए। तो यहाँ पे इसका जो कंपोनेंट आ जाएगा velocity का क्या आ जाएगा, आ जाएगा u cos alpha और जो वर्टिकल डायरेक्शन में आएगा वो आएगा you sine alpha, ठीक है। इसको मैंने बोल दिया यू वाई, इसको बोल दिया मैंने यहाँ पे यू एक्स. तो जब पार्टिकल मेरे पास क्या करेगा, इस पॉइंट पे आ जाएगा मेरे पास, तो इसकी वाई डायरेक्शन में क्या हो जाएगा, इसका डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाएगा। तो मैं बोलूँगा यहाँ पे कि जो applying equation of motion in y direction, तो वाई डायरेक्शन में अगर मैं इक्वेशन ऑफ मोशन अप्लाई करूँगा, तो अगर मैं second equation of motion apply करूँगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा S Y is equal to U Y T plus half of A Y T square. तो मेरे पास क्या हो जाएगा, जब पार्टिकल P से पॉइंट Q पे वापस हो जाएगा तो इसका वाई डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, वापस इसी प्लेन पे आ गया तो वाई डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, हो जाएगा zero is equal to U Y क्या है इसका, वो है you sine alpha. और इस प्रोसेस में पूरा टाइम लगा वो क्या हो जाएगा, टाइम ऑफ फ्लाइट के इक्वल हो जाएगा, तो टी आ जाएगा, हो जाएगा कैपिटल टी के इक्वल प्लस हाफ ऑफ ऊपर की डायरेक्शन पॉजिटिव मानिए तो एक्सेलेरेशन क्या है यहाँ पे वाई डायरेक्शन में, पार्टिकल हर टाइम जो एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जी वो नीचे लगेगा तो आ जाएगी माइनस जी, क्योंकि ऊपर की डायरेक्शन अपन ने क्या मानी positive into capital T square. तो यहाँ पे बस क्या हो जाएगा, यहाँ से बस जो टाइम पीरियड आ जाएगा टी की वैल्यू हो जाएगी, हो जाएगी two u sine alpha by g. ये मेरे पास क्या आ जाएगा, जो टाइम पीरियड है उसकी वैल्यू आ जाएगी। अब इस टाइम में मेरे पास जो पार्टिकल है वो मेरे पास P से Q में कितना चल गया मेरे पास यहाँ पे, वो फाइंड आउट कर लूँगा। तो रेंज क्या आ जाएगी, रेंज आ जाएगी मेरे पास, वो आ जाएगी मेरे पास यहाँ पे कि जो रेंज के लिए कौन सा कंपोनेंट रिस्पॉन्सिबल है यहाँ पे वी अपना से यू एक्स है कि मेरे पास यहाँ पे यू एक्स वाले कारण टी टाइम में पार्टिकल एक्स डायरेक्शन में कितना चल लिया है, ये क्या हो जाएगी यहाँ पे इसकी रेंज हो जाएगी। तो क्या आ जाएगी यहाँ पे यू एक्स की वैल्यू क्या है आपके पास, यू एक्स है वो है you cos alpha, तो हो जाएगा you cos alpha into हो जाएगा टाइम पीरियड और टाइम ऑफ फ्लाइट और two u sine alpha by g आ जाएगा मेरे पास। तो मेरे पास जो वैल्यू आ जाएगी जी two u sine alpha cos alpha by g है मेरे पास क्या की रेंज। तो यहाँ से मेरे पास जो एवरेज velocity है वो फाइंड आउट करूँगा तो क्या जाएगा, जाएगी v average is equal to क्या आ जाएगी, ऊपर रेंज आ जाएगा two u sine alpha cos alpha by g divided by क्या जाएगा यहाँ पे, डिवाइडेड हो जाएगा टाइम पीरियड जो जाएगा टाइम ऑफ फ्लाइट सॉरी, तो हो जाएगा two u sine alpha by g. तो यहाँ से अगर अपन सोल्व करेंगे तो हमारे पास क्या जाएगा, जी से जी कैंसिल हो जाएगा, टू you sine alpha है मेरे पास यहाँ पे, तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये मेरे पास आएगी वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ से मेरे पास अगर देखेंगे तो यह मेरे पास आएगा, हो जाएगा यू स्क्वायर आएगा, यहाँ पे टू यू स्क्वायर आएगा, तो ऊपर आएगा टू यू स्क्वायर, तो यहाँ पे टू यू से टू यू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे यू की एक पावर रहेगी, यहाँ पे sine alpha sine alpha cancel रहेगा, तो पास क्या रहेगा वैल्यू, वैल्यू रहेगी वो रहेगी यू कोस अल्फा, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पे जो एवरेज इसकी velocity रहेगी पी टू क्यू में वो कितनी आ जाएगी, हो जाएगी यू कोस अल्फा की इक्वल आ जाएगी। तो इस क्वेश्चन का अगर अपने यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन देखेंगे कौन सा ऑप्शन अपना करेक्ट है, तो जो ऑप्शन अपना बी हो जाएगा यू कोस अल्फा, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। Thank you students.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।